दोस्तों, Chanakya Niti पर आज हम बात करने वाले हैं कि अगर व्यक्ति स्त्री की इस अंग को छूता है तो क्यों उसकी ज़िंदगी में फ़र्क आने लगता है। स्त्री की इस अंग को आप छूते हैं तो उसकी ज़िंदगी बहुत बदल जाती है, आप ज़िंदगी में बहुत आगे तक जाते हैं। वहीं आपको हर स्त्री की इस अंग को नहीं छूना है। कुछ स्त्रियां इसका अपवाद है, यानी कि आपको हर स्त्री के साथ ऐसा नहीं करना है। यदि आप हर स्त्री के साथ ऐसा करेंगे करेंगे तो आप समस्याओं में भी घिर सकते हैं, इसलिए आपको बहुत सावधानी रखनी है। दोस्तों, स्त्री के इस अंग को छूने वाला व्यक्ति बहुत आगे जाता है। जो लोग उसे जानते हैं और समझते हैं वो लोग आज बहुत आगे हैं और अपनी ज़िंदगी में बहुत उन्नति कर रहे हैं। दोस्तों, आचार्य चाणक्य एक महान राजनीतिज्ञ और कूटनीतिज्ञ थे। उनके द्वारा कहे गए कथन आज भी लोगों के बीच में अनुसरणीय है, लेकिन उन्होंने स्त्रियों के बारे में ऐसी बातें कही है कि कुछ ऐसे कथन कहे हैं जो लोग आज भी मानने से कतराते हैं और उनके कहे गए कथन आज भी लोगों द्वारा विवादास्पद है। दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने स्त्रियों के बारे में बहुत गहन अध्ययन किया है और उनके गहन अध्ययन के फलस्वरूप ही हम ये बातें कहने जा रहे हैं और उनकी बातों को आप आपके सक्षम समक्ष रख रहे हैं। दोस्तों, प्राचीन काल में महिलाओं महिलाओं को समाज में बहुत ऊंचा स्थान प्राप्त था। उस समय बहुत सी विदुषी महिलाएं हुई थी। पाला घोसा जैसी महिलाओं ने वेदों के निर्माण में योगदान भी दिया था। वही कुछ समय पश्चात महिलाओं की स्थिति गिरती चली गई। सूरदास जी ने अपनी पंक्तियों में स्त्रियों की गिरी हुई स्थिति को दर्शाया है। वही मैत्रायणी संस्थिता संहिता में स्त्री की सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति हमें प्राप्त होती है, जहाँ पर जुआ और शराब के बाद स्त्री को पुरुष का तीसरा प्रमुख दोष बताया गया है। लेकिन सच यही है, जहाँ नारी का सम्मान होता है, जहाँ नारी की पूजा होती है, वहीं पर देवता निवास करते हैं। वहीं आज हम आपको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहे हैं जो अगर आप करते हैं तो आप ज़िंदगी में बहुत आगे जाएंगे। स्त्री की इस अंग को अगर आप दिन में एक बार भी छूते हैं तो धीरे धीरे आपकी ज़िंदगी में फ़र्क आने आना शुरू हो जाएगा। आप अपनी ज़िंदगी में बदलाव महसूस करने लगोगे। सब लोग हमेशा इस बात को इग्नोर करते लग, करने लगते हैं। जो लोग भी ऐसा मानते हैं, जो लोग भी ऐसा करते हैं और स्त्री की इस अंग को रोज़ाना छूते हैं, वह ज़िंदगी में बहुत तरक्की करते हैं। वही आपको हर स्त्री के इस अंग को नहीं छूना है। कुछ स्त्री के साथ ही आपको ऐसा करना है। सभी स्त्री इस लायक नहीं होती है कि आप उनके इस अंग को बार बार छुए। आपको ये काम रोज़ाना करना है। आपको ये भी नहीं करना है कि स्त्री के इस अंग को छूने के बाद आप आराम से बैठ जाए।
आचार्य चाणक्य कहते हैं, आशीर्वाद में बहुत ताकत होती है। दुआओं में वो क्षमता होती है, जो वो ताकत होती है कि अगर आपका बुरा समय चल रहा है और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप इस काम को ज़रूर करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका समय सही नहीं है और आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आपको वृद्ध स्त्री के पैरों को ज़रूर स्पर्श करना चाहिए। वह आपकी माँ भी हो सकती है या और कोई भी माँ के समान समझी जाने वाली कोई स्त्री भी हो सकती है। वृद्धा स्त्री के पैर छूने से, उनका सम्मान करने से आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त होगा। वहीं पर कहा जाता है कि ऐसा करने से पॉजिटिव एनर्जी का संसार संचार भी हो, होने लगता है और वृद्धा स्त्री के दुआओं में वो ताकत होती है कि आपके सारे बिगड़े काम अपने आप बनते चले जाते हैं।